इक्टिशनकिती सोसब्द प्रतीमनट इस्टाट मानिश सभपती जी मुझे इस बात की प्रसंता है कि मानिश सदस्यू ने आविश्वास प्राप्त कर अपने विचार बड़ी भावना के साथ और अपने दिल की गहराई के साथ व्यक्त किये हैं आज हमारे देश की एक्ता को खत्रा पैदा हो गया है देश में ऐसी सक्तियां जन्म ले रही हैं जो देश को टुकणों में बांट देना चाहती हैं इस प्रकार की सक्तियों का मुकाबला किस प्रकार से किया जाए इस पर हमारी विरोधी दल के सदस्यों को विचार करना चाहिए लेकिन देखने में यह आता है कि विरोधी दल देश की मूल समस्याओं से मूह मोड कर दूसरी साधारन बातों की तरफ ध्यान देने लगता है मैं विरोधी दल की नेताओं से निवेदन करना चाहता हूँ कि ऐसे अवसर पर जब हम विचार करना चाहते हैं कि ये कौन से कारण हैं जिनके कारण हमारी देश में छेतरिय सवालों को लेकर भासा के प्रश्णों को लेकर हमारे नागरिक आपस में एक दूसरे के खिलाफ करते समय हमें दलगत राजनीती से उपर उठना चाहिए ऐसी कोई बात नहीं कहनी चाहिए जिससे हमारे देश की एकता को खत्रा पैदा हो जाए आज हम सीमाओं पर क्या देख रहे हैं एक तरफ तो पाकिस्तान आतंगवादियों को बढ़ावा दे रहा है और दूसरी पर विवाद खड़ा कर रहा है आज हम सबी इस बात को महसूस करते हैं कि छेत्री भासाओं और छेत्री नारों को देने वाली पार्टियां बढ़ रही हैं इनका मुकाबला हमें राज नैतिक इस्तर पर करना चाहिए मैं यह बात भी जोर देकर कहना चाहता हूं कि यह बात सही है कि हमारे देश के अंदर जो परिष्थितियां पैदा हुई हैं, जो प्रश्न खड़े हुए हैं वे सारे प्रश्न ऐसे हैं जिसमें दो राय नहीं हो सकती हैं आज हमारे देश के अंदर छेत्री असंतुलन कुछ ऐसे प्रदेश हैं जनता के कुछ ऐसे वर्ग हैं जिनकी इन पिछले 20 वर्षों के अंदर आर्थिक प्रगती दूसरों के मुकाबले कम हुई है और इसको लेकर आज इनके अंदर एक असंतोस की भावना पैदा हो रही है सामाजिक रीती से इस देश के अंदर सोसरों हो रहा है और वे यह मैसूस करते हैं कि उनका राजनीतिक सोसरों भी हो रहा है यही कारण है कि वे सभी लोग गलत दिसा में जा रहे हैं हमें उन्हें सही दिसा में लाना है इसके लिए सरकार को भी प्रियत्न करना चाहिए मैं कहना चाता हूँ कि केवल उपदेश देने से काम नहीं चलता है आज आविशक्ता इस बात की है कि ऐसे सवालों पर सारे राजनीतिक दल आपस में बैठ कर गंभिरता पूर्वक विचार करी कम से कम देश हित के सवालों पर हमें एक होकर काम करना चाहिए इन अलफाज के साथ मैं तमाम विरोधी दलों से प्रार्थना करूंगा कि जो आविश्वाफ प्रताओ ये सदन में लाए हैं उनको वापस ले ले हमारा देश एक महान राष्ट है हमें उसकी गरिमा के अनुस पार ही कारे करना चाहिए तभी हम दुनिया में अपने देश की गरिमा को उजागर कर सकते हैं इसलिए सबी देश वासियों को चाहिए कि लगन से कारे करें मैं कहना चाहता हूँ कि केवल उपदेश देने से काम नहीं चलता है आज आविशक्ता इस बात की है कि ऐसे सवालों पर सारे राजनितिक दल आपस में बैठ कर गंबिता पूर्वर विचार करें कम से कम देश हित के सवालों पर हमें एक होकर काम करना चाहिए स्टॉप